लोकतंत्र के इस महायज्ञ में आहुति देने के लिए पूरे प्रदेश में नेताओं और वी I P लोगों की मतदान की तस्वीरें सामने आ रही हैं। और इसी कड़ी में पूर्व केंद्रीय मंत्री और congress के कद्दावर नेता गिरिजा व्यास ने भी Udaipur के गुरु गोविंद सिंह स्कूल में स्थित मतदान केंद्र पर अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। इस मौके पर व्यास अपने पूरे परिवार के साथ मतदान केंद्र पहुंची। गिरिजा व्यास ने मीडिया कर्मियों से बातचीत करते हुए बताया कि वे मतदान से पहले जगह जगह जाकर बूथों पर दौरे कर रही हैं और बूथों पर जिस तरीके का माहौल नजर आ रहा है उससे ऐसा लग रहा है कि लोगों का रुझान congress पार्टी के पक्ष में है।
किया, लेकिन मैं सात बजे से दौरे पर हूँ और रुझान बिल्कुल congress के पक्ष में है। मैं काफ़ी दूर तक, कम से कम बीस बाईस बूथ पर तो सुबह होके आई हूँ और उन बूथों पर जो लोग खड़े हैं उनके मन से, उनके व्यवहार से और हमारे यहाँ पर टर्नओवर जो हमारे बने हुए हैं बूथ के बाहर, उससे बिल्कुल जाहिर होता है और लोगों के मन में उत्साह है congress के प्रति वोट करने का। लोग अब modi से हार चुके हैं, modi जी को अब गुड बाय करना चाहते हैं, क्योंकि पाँच साल में उन्होंने कुछ नहीं किया। देश के विकास खत्म कर दिया, समेकित विकास खत्म कर दिया, आमदनी खत्म कर दी, रोजगार खत्म कर दी, किसानों को मौत के लिए मुंह पे डाल दिया, उनको आत्महत्या के लिए मजबूर किया, महिलाओं की इज्जत का सवाल नहीं, एजुकेटेड लोगों का सवाल नहीं, जॉब्स का सवाल नहीं। तो इन सब बातों।